हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी भी बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, कई बार लाख कोशिशों के बावजूद भी महिलाओं को गर्भधारण नहीं होता है। कई बार मेडिसिन्स या फिर इंजेक्शन्स हार्मोनल लेने के बावजूद भी गर्भधारण नहीं हो पाता है। इसका मेन कारण होता है कि आपका यूट्रस काफ़ी वीक हो सकता है। यूट्रस आपका एक्टिव होना इंपॉर्टेंट है। अगर यूट्रस अनहेल्दी होगा तो वो एक Pregnancy conceive करने लायक नहीं होगा। आपकी ओवरीज का समय पे स्टिमुलेट होना ज़रूरी है ताकि वो एग का निर्माण अच्छे से करे और उसको समय पे वहाँ से बाहर भी भेजे ovulation के वक्त में। ऐसी कई सारी महिलाएं हैं जो अनएक्सप्लेन इनफर्टिलिटी से भी ग्रसित हैं। आजकल के डेट में बहुत ही ज़्यादा महिलाओं की तादाद बढ़ गई है जिनको Pregnancy conceive करने में दिक्कत आती है। अब देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको Pregnancy conceive करनी है तो आपको नेचुरली अपने यूट्रस को हेल्दी बनाने की ओर ध्यान देना होगा। और कई सारी महिलाएं ऐसी होती हैं कि इन छोटी-छोटी बेसिक चीज़ों को ही स्ट्रांग नहीं करती हैं, मेडिसिन्स खाती हैं या फिर इंजेक्शन्स लेती रहती हैं और Pregnancy conceive हो करके भी खराब हो जाती है। इसलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा पावरफुल तरीका बताऊंगी जिससे कि बहुत ही ज़्यादा आपको Pregnancy conceive करने में फ़ायदा भी मिलेगा। जो तरीका आपके साथ शेयर करने वाली हूँ वो मेडिकली रिसर्चेस में काफ़ी अच्छे फ़ायदे उसके बताए गए हैं और महिलाओं के लिए काफ़ी अच्छा है जो महिलाएं इनफर्टिलिटी फेस कर रही हैं। आज मैं बात कर रही हूँ फेनल सीड्स के बारे में, जिसे हम सौंफ भी कहते हैं। सौंफ एक्चुअली में फ्रेंड्स कई सारे ऐसे कंपोनेंट से भरा हुआ होता है जो आपकी यूट्रस और ओवरी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होता है। सौंफ के यूं तो कई फायदे होते हैं, लेकिन फ्रेंड्स अगर पीरियड्स के जस्ट बाद 7 डेज अगर आप इसे सही तरीके और सही मात्रा के अनुसार ले लेते हैं तो आपका यूट्रस बहुत हेल्दी हो जाएगा और Pregnancy conceive करने के लिए काफ़ी जल्दी से तैयार हो जाएगा। एक्चुअली में फ्रेंड्स सौंफ में जो कंपोनेंट होते हैं वो महिलाओं के शरीर के अंदर के मेटाबॉलिक रेट को भी सही कर देती हैं। साथ ही साथ आपके पेट में जितनी भी कोई खराबी है, क्योंकि पेट से संबंधित ही आपकी जो परेशानी होती है रिप्रोडक्टिव सिस्टम में वो पैदा होती है। पेट से जुड़ी हुई अगर कोई भी समस्या महिलाओं को नहीं होती है तो फिर उनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम भी हेल्दी रहता है। सौंफ जो है वो हमारे पाचन क्रिया को भी अच्छा बनाता है। आपके डाइजेस्टिव एंजाइम काफ़ी ज़्यादा सक्रिय हो जाते हैं और अच्छे से वर्क करना स्टार्ट कर देते हैं। जो महिलाएं ऑब्वियस वेट हैं उनके वेट लॉस में भी ये बहुत मदद करती है। जिन पुरुष या महिलाओं को डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है ये इसमें भी काफ़ी ज़्यादा कारगर है फ्रेंड्स। तो सौंफ का सेवन अगर इनफर्टिलिटी के लिहाज से देखा जाए और आपको करना है तो आप क्या करिए फ्रेंड्स कि जैसे ही आपके पीरियड से आप फ्री हो जाएंगे उसके नेक्स्ट डे से ही एक चम्मच सौंफ को, जो मोटी वाली होती है, थोड़ी बड़े साइज़ की होती है, बारीक सौंफ नहीं, वो सौंफ आपको ले लेना है एक चम्मच और एक ग्लास पानी के अंदर रात को डीप करके रख देना है। मॉर्निंग में उठने के बाद बिना कुछ खाए पिए आपको इस पानी को बॉइलिंग के लिए रख देना है ढक करके। जब ये उबल जाएगी, इसका कलर चेंज हो जाएगा। उसके बाद जैसे ही आप चाय लेते हैं, जिस तरह से चाय लेते हैं, सिप सिप करके इसको पीना है और आपको चाय की हैबिट बंद कर देनी है। ये आपको ओनली सेवन डेज़ के लिए फॉलो करना है, क्योंकि फ्रेंड्स जस्ट आपके पीरियड्स के सेकेंड डे से ही एग का ग्रो करना आपकी ओवरीज में स्टार्ट हो जाता है और जैसे ही आपके पीरियड्स एंड होते हैं, जो एग होता है फ्रेंड्स वो ovulation फेज की ओर बढ़ने लगता है।
आपका उसके बाद
इसलिए सेवन डेज लेने से ही आपको बहुत फ़ायदे मिलेंगे। I really hope कि ये छोटी सी टिप्स आप ज़रूर फॉलो कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा खर्चा भी नहीं लगेगा, फ़ायदे बहुत ज़्यादा हैं। अगर मैं आपको इसके फ़ायदे गिनवाने लगूँ तो बहुत ही ज़्यादा अनगिनत फ़ायदे हैं, लगभग सौ फ़ायदों से भी ज़्यादा ये वर्क करती है आपके बॉडी के ऊपर। इसलिए आप ज़रूर सौंफ का इस्तेमाल करें।
दोस्तों
सौंफ का इस्तेमाल अब तक आप रेसिपीज़ में करते आ रहे होंगे या आफ्टर मील आप ज़रूर लेते होंगे, तो सौंफ का इस्तेमाल आप फर्टिलिटी के लिए भी कर सकते हैं और ये तरीका बहुत ज़्यादा कारगर है। बहुत सारी महिलाओं को इससे हेल्प मिली है। साथ ही साथ एक लाइफ स्टाइल को अच्छा बेहतरीन बनाए रखें और हेल्दी बनाए रखें। अपने फूड को भी बैलेंस्ड मिले, बैलेंस्ड डाइट की ओर अपने फूड को भी आप चेंज करें। अगर बैड हैबिट्स हैं तो उससे दूरी बना लें और फिर होम रेमेडीज़ आप जो भी यूज़ करेंगे वो ज़रूर वर्क करेगी और बहुत ज़्यादा आपके शरीर के ऊपर कारगर साबित होगी। उम्मीद करती हुई छोटी सी वीडियो आपके लिए बहुत हेल्पफुल थी। ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए मेक श्योर आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। जल्द मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना पूरा ध्यान रखिए। Take care guys, thanks for watching.